ओम शांति। आज आपका सैंतालीसवां दिन और आज के वरदान में परमपिता परमात्मा हमें ऐसी बात बताते हैं जिसके द्वारा हम अपने व्यर्थ संकल्पों से मुक्त हो जाएँ। तो हमारे दिन भर में जो व्यर्थ संकल्प चलते हैं उसका कारण क्या है? हम इतने गहराई में चले जाते हैं दुनियावी बातों में, दुनियावी चीज़ों में कि हमारे अंदर व्यर्थ संकल्प चलते हैं, चाहे वो अपने प्रति हों, चाहे वह औरों के प्रति हों। तो बाबा हमें कहते हैं आज कि हम अपने व्यर्थ संकल्पों को हटा पाएँ, उसके लिए हमें एक रूल को फॉलो करना पड़ेगा। <clears throat> और वो रूल कौन सा है? तो बाबा कहते हैं कि हमें अपने संकल्पों को परमात्मा से जोड़ना बहुत ज़रूरी है। और परमात्मा से जोड़ने के लिए आज देखें बाबा हमें क्या बहुत गहरी वाली बातें बताते हैं। तो परमात्मा आज कहते हैं, ब्राह्मण जीवन की नीति और रीति प्रमाण सदा चलने वाले व्यर्थ संकल्प मुक्त भव। ब्राह्मण मतलब ही क्या है? ब्राह्मण मतलब to be a good human being, एक अच्छा मनुष्य बनना। तो हम जैसे कहते हैं कि ये एक जीवन मिला है हमें हमें अच्छा मनुष्य बनने का। तो परमात्मा कहते हैं कि ये जो जीवन बना है, ये जो जीवन मिला है, ये आपको परमात्मा के अनुसार चलने के लिए मिला है। तो इसमें अगर हम परमात्मा के अनुसार चलते हैं तो हम सच्चे सच्चे ब्राह्मण बनते हैं। ब्राह्मण मतलब the first child of God. ब्राह्मण कोई हिंदू नहीं होते हैं, वो किसी भी धर्म के नहीं होते हैं। ब्राह्मण जो होते हैं वो होते हैं बीज। बीज मतलब सारे धर्मों का ही वो फाउंडेशन होते हैं। तो लोग समझते हैं कि ब्राह्मण होना मतलब क्या हो गया कि आप हो गए एक हिंदू। जैसे हर एक धर्म में एक ऊंच एक अवस्था वाली, एक ऊंच कोटि वाली, एक धर्म वाली एक क्लैन होती है। वो क्लैन क्या करती है? वो क्लैन होती है जो कि सारे धर्म को अपने मजबूती में अपने साथ मिलाकर रखती है। जैसे कि किसी धर्म में आपके फादर्स हो गए, पादरे हो गए आपके, है ना, मौलवी साहब हो गए आपके, वो क्या करते हैं? वो धर्म की नींव को बचा करके रखते हैं, वो फाउंडेशन होते हैं। तो ब्राह्मण जो होते हैं वो हिंदुओं के लिए नहीं, ब्राह्मण जो होते हैं वो सारे धर्मों की नींव हैं। वो आत्मा का ज्ञान जानने वाले, परमात्मा का ज्ञान जानने वाले और मुक्ति का ज्ञान जानने वाले होते हैं। और साथ ही साथ उनके पास में सारे चक्र का ज्ञान होता है कि परमात्मा ने इस सृष्टि को कैसे रचा, ये सृष्टि अब कौन से छोर में आ चुकी है, अब इस सृष्टि का परिवर्तन कैसे होने वाला है। तो ये सारी बातें अगर आप जान लें तो आप ब्राह्मण कहलाएँगे। ब्रह्मा का ज्ञान, ब्रह्म ज्ञान मतलब कि हमारा मुक्ति का ज्ञान एक ब्राह्मण के पास में होता है। तो परमात्मा कहते हैं कि ब्राह्मण जो होते हैं वो तो सारे धर्म की आत्माओं को मुक्ति देने के लिए होते हैं। ना सिर्फ हिंदू, ना सिर्फ मुस्लिम, ना सिर्फ सिख, ना सिर्फ ईसाई, वो सारी धर्म की आत्माओं को मुक्ति का रास्ता, मतलब परम धाम का रास्ता या आलम अरवाह जिसको कहते हैं मुक्ति धाम को, उसका रास्ता, या निर्वाण धाम का रास्ता।
या हेवनली गॉड फादर्स अबोर्ड, उनके घर का रास्ता बताने वाले होते हैं ब्राह्मण। तो देखें आज बाबा कहते हैं, जो ब्राह्मण जीवन की नीति, नहीं, हर एक जीवन की एक नीति होती है, रीति प्रमाण चलते हुए सदा श्रीमत की आज्ञाएँ स्मृति में रखते हैं। जो परमात्मा की मत, भगवान की जो मत है, जो कि उन्होंने ब्रह्मा के द्वारा हमें दी है, उसको अपने अंदर रखते हैं। वो रीति, वो नीति को सदा याद रखते हैं, स्मृति में रखते हैं और सारे दिन शुद्ध प्रवृत्ति में बिजी रहते हैं। प्रवृत्ति मतलब कि अपना रहन सहन, अपना लाइफ स्टाइल। तो परमात्मा यहाँ पे किस प्रकार की प्रवृत्ति सिखा रहे हैं हमें? परमात्मा कहते हैं कि साथ में रहो, फैमिली के साथ में रहो और अपनी लाइफ को स्वर्ग जैसा बनाओ। उसके लिए मेरी जो डायरेक्शन है, मेरी जो श्रीमत, उसको फॉलो करो। तो देखें, बाबा कहते हैं उन पर व्यर्थ संकल्प रूपी रावण का वार नहीं हो सकता। तो उनके ऊपर रावण वार नहीं कर सकता। क्यों? रावण क्या है? रावण मतलब कि काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार आज स्त्री में भी है तो पाँच सर दिखा दिए। वैसे ही काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार आज पुरुष में भी है तो पाँच सर यहाँ पे भी दिखाते हैं रावण के। तो ये सारी खामियाँ आज हम मनुष्य आत्माओं में है, चाहे वो स्त्री में हो चाहे वो पुरुष में हो। तो परमात्मा कहते हैं वो सारी नेगेटिव थॉट्स, इम्प्योर थॉट्स आपको कभी वार नहीं करेंगे अगर आप परमात्मा की श्रीमत अनुसार चलेंगे। तो देखिए आज क्या कहते हैं बाबा, बुद्धि की प्रवृत्ति है, मतलब बुद्धि का फैलाव, बुद्धि कैसी होनी चाहिए, उसकी प्रवृत्ति है शुद्ध संकल्प करना, अपने बारे में भी और औरों के बारे में भी। वाणी की प्रवृत्ति है बाप द्वारा जो सुना वह सुनाना। तो जैसे कि ये परमात्मा का जो ज्ञान है जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, तो ये बाबा का ज्ञान है, ये मेरा अपना खुद का बनाया हुआ ज्ञान नहीं है, ना ही मैंने किसी किताब से सीखा ना किसी से। ये स्वयं परमपिता परमात्मा ब्रह्मा के तन में आकर के हमें ये ज्ञान देते हैं, आत्मिक ज्ञान और स्व का ज्ञान, क्योंकि हम सब परमात्मा को भूल चुके हैं, हम मूर्तियों में लग चुके हैं कहीं ना कहीं, या तो हम पत्थरों को भगवान मान चुके हैं, या हम कहते हैं सबके अंदर भगवान है, कहते हैं मेरे अंदर भी भगवान, आपके अंदर भी भगवान, लेकिन परमात्मा कहते हैं मेरे तो रहने का स्थान ऊपर है, मैं किसी के अंदर नहीं रहता हूँ। तो वो सत्य ज्ञान जो है और हमारे अंदर जो भी भ्रांतियां हैं, गलत फहमी हैं, उसको हटाने आते हैं। फिर बाबा कहते हैं प्रवृत्ति, बुद्धि की प्रवृत्ति है शुद्ध संकल्प करना, वाणी की प्रवृत्ति है बाप द्वारा जो सुना वह सुनाना, सत्य ज्ञान। कर्म की प्रवृत्ति है कर्म योगी बन हर कर्म करना। तो परमात्मा के साथ कनेक्शन रख करके, योग में रह करके कर्म करते समय क्या होता है, हमें शांति मिलती है, सुख मिलता है। इसी प्रवृत्ति में बिजी रहने वाले व्यर्थ संकल्पों से निवृत्ति प्राप्त कर लेते हैं, मतलब उनसे मुक्त हो जाते हैं व्यर्थ संकल्पों से, और समर संकल्प हमारे साथ रहते हैं। तो इसी के साथ में आपका वरदान, ओम शांति।